Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK YouTube channel पे। दोस्तों दोस्तों आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर विश्व के भूगोल के जनरल नॉलेज के सामान्य ज्ञान के पूरे साठ क्वेश्चन, सिक्सटी क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आए हो। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो इसका उत्तर है राइन नदी। तो राइन नदी है विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी। क्वेश्चन नंबर टू, विश्व में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? विश्व में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो इसका उत्तर चीन के सिचुआन में बना जिनपिंग का बांध। जिनपिंग का बांध विश्व का सबसे ऊंचा बांध है। इससे पहले कजाक कजाकिस्तान का रोगवनस की बांध था सबसे ऊंचा। क्वेश्चन नंबर थ्री, पेरिस शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका उत्तर है सीन नदी के तट पर स्थित है पेरिस शहर। क्वेश्चन नंबर फोर, फ्रांस की बोर्डो बंदरगाह किस नदी के तट पर स्थित है? फ्रा, फ्रांस का बोर्डो बंदरगाह किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका उत्तर है गेरून नदी के तट पर स्थित है बोर्डो बंदरगाह। क्वेश्चन नंबर फाइव, जमशेदपुर शहर किन नदियों के संगम पर बसा है? जमशेदपुर शहर किन नदियों के संगम पर बसा है? तो इसका उत्तर स्वर्ण रेखा एवं खरकई नदी के संगम पर बसा है जमशेदपुर, जिसे टाटा नगर भी कहा जाता है, झारखंड में है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित हिमानी नियंत्रण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित हिमानी नियंत्रण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो इसका उत्तर है डेली ने किया है। Question number seven, very very important question है, तटीय प्रवाल भित्ति एवं स्थल खंड के बीच विकसित होने वाले लेगुन को क्या कहा जाता है? तटीय प्रवाल भित्ति एवं स्थल खंड के बीच विकसित होने वाले लेगुन को क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर है बोट चैनल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एट, विश्व में सर्वाधिक लवणता किस झील में पाई जाती है? तो इसका उत्तर वान झील में पाई जाती है विश्व में सर्वाधिक लवणता। क्वेश्चन नंबर नाइन, मानसूनी प्रदेशों में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? मानसूनी प्रदेशों में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? तो इसका उत्तर पूर्वोत्तर भारत में होती है मानसूनी प्रदेशों में सर्वाधिक वर्षा। क्वेश्चन नंबर टेन, रबड़ किस प्राकृतिक प्रदेश की उपज है? तो इसका उत्तर विषुववृत्तीय प्रदेश की उपज है रबड़। क्वेश्चन नंबर इलेवन, दक्षिणी अमेरिका का मध्य चिली किसका उदाहरण है?
दक्षिणी अमेरिका का मध्य चिली किसका उदाहरण है? तो इसका उत्तर है भूमध्य सागरीय प्रदेश का उदाहरण है दक्षिण अमेरिका मध्य चिली। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भू आकृति विज्ञान। भू आकृति विज्ञान का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो इसका उत्तर है पेशेल को माना जाता है भू आकृति विज्ञान का जन्मदाता। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताब उल हिंद के लेखक कौन है? प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताब उल हिंद के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर अल बरूनी है, प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताब उल हिंद के लेखक। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, समान चुंबकीय झुकाव वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर आइसोगोनल, आइसोगोनल कहलाती है समान चुंबकीय झुकाव वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का क्या नाम है? पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का क्या नाम है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर है शुक्र ग्रह। तो शुक्र ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहा जाता है। Question number sixteen, Shoemaker Levy nine, Shoemaker Levy nine धूमकेतु किस ग्रह से टकराया था? तो इसका उत्तर है बृहस्पति ग्रह से टकराया था शूमेकर लेवी नाइन धूमकेतु। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, एंजिल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? एंजिल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो इसका उत्तर है ओरिनोको। तो ओरिनोको नदी पर स्थित है एंजिल जलप्रपात। Question number eighteen, very very important question ये, विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर कौन सी है? तो इसका उत्तर है स्वेज नहर है, विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, सरगासो समुद्र, सरगासो समुद्र किस महासागर में स्थित है? तो इसका उत्तर अटलांटिक महासागर में स्थित है सरगासो समुद्र। Question number twenty, Gulf Stream धारा की उत्पत्ति कहाँ से होती है? तो इसका उत्तर मैक्सिको की खाड़ी से होती है गल्फ स्ट्रीम धारा की उत्पत्ति। Question number twenty one, sea of tranquillity, sea of tranquillity कहाँ पर स्थित है? तो इसका उत्तर है चंद्रमा पर स्थित है sea of tranquillity. Question number twenty two, उस तारे का नाम क्या है जो सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट है? उस तारे का नाम क्या है जो सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट है? तो इसका उत्तर है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। प्रॉक्सिमा सेंचुरी है जो सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ऋतुएं क्यों होती है? तो पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर परिभ्रमण के कारण ऋतुएं होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ऋतुएं किस कारण बनती है?
तो इसे सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के परिक्रमण के कारण बनती है ऋतुएं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, एक ग्रह को अपने कक्ष में सूर्य की अधिकतम दूरी को क्या कहा जाता है? एक ग्रह को अपने कक्ष में सूर्य की अधिकतम दूरी को क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर अपसौर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, वह ग्रह जिसे नौ ग्रहों की गिनती से निकाल दिया है उसका नाम क्या है? तो इसका उत्तर प्लूटो, जिसका नौ ग्रहों की गिनती से निकाल दिया गया है और इस ग्रह को बौने ग्रह के नाम से भी जाना जाता है, प्लूटो ग्रह को। दोस्तों अभी तक आपने हमारा यह वीडियो लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और हमारा channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हो सकता है आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आपको टफ लगते हो, हार्ड लगते हो, जिनके आंसर आपके नहीं पता हो, तो आप एक साथ में नोट्स बना के उसके आंसर, क्वेश्चन और आंसर लिखते जाइए और नोट्स बना दीजिए, क्योंकि एक बार आप जो भी लिख देते हो, जो आप वो आपको दिमाग में अच्छे से याद रह जाता है और उस, उसको टाइम टाइम पे आप रिपीट भी करते रहते हो तो कभी आप भूलते नहीं हो। लिखा हुआ नज़र के सामने आता है। तो आप जो भी पढ़ते हो, जो भी आपको टॉपिक पढ़ते हो, उसमें आपको कुछ टफ लगता है, जल्दी से याद नहीं रहता है, तो आप उसकी नोट बना लीजिए और जब भी एग्ज़ाम हो उस टाइम पे, एग्ज़ाम पे टाइम पे या कुछ कुछ दिन के बाद उस उसको रिपीट करते रहिए तो आपकी अच्छे से याद रह जाएगा और एग्ज़ाम में आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स आएंगे। तो हो सके तो साथ में नोट्स बनाते जाइए, लिखते जाइए, ताकि सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से याद रह जाएंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, एक स्थान पर आने वाले अगले ज्वार में कितना विलंब होता है? तो इसका उत्तर है ट्वेंटी सिक्स मिनट विलंब होता है एक स्थान पर आने वाले अगले ज्वार का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ग्रहों के दीर्घ वृत्ताकार पथ की जानकारी सर्वप्रथम किसने दी थी? ग्रहों के दीर्घ वृत्ताकार पथ की जानकारी सर्वप्रथम किसने दी थी? तो इसका उत्तर केपलर ने दी थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, किन दो ग्रहों की घूर्णन तथा परिक्रमण की दिशा पश्चिम से पूर्व नहीं है? तो इसका उत्तर है शुक्र तथा अरुण। क्वेश्चन नंबर थर्टी, किस ग्रह के चारों ओर स्पष्ट वलय मौजूद है? तो इसका उत्तर है शनि। शनि ग्रह के चारों ओर स्पष्ट वलय मौजूद है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, विश्व की ताजे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो इसका उत्तर है सुपीरियर झील है विश्व की ताजे पानी की सबसे बड़ी झील। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, प्यासी भूमि का महाद्वीप किसे कहा जाता है? तो इसका उत्तर ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है प्यासी भूमि का महाद्वीप। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किस अक्षांश रेखा पर सदैव दिन एवं रात की अवधि समान रहती है? तो इसका उत्तर है भूमध्य रेखा पर सदैव दिन एवं रात की अवधि समान रहती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, विश्व के शीत मरुस्थलों को किस अन्य नाम से जाना जाता है? विश्व के शीत मरुस्थलों को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो इसको तो टुंड्रा के नाम से जाना जाता है, विश्व के शीत मरुस्थल को अन्य नाम से। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, महासागरों में उठने वाले ज्वार भाटा का क्या कारण है?
महासागरों में उठने वाले ज्वार भाटा का क्या कारण है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो इसका उत्तर है चंद्रमा का प्रभाव कारण है, चंद्रमा के कारण महासागरों में ज्वार भाटा आता है। क्वेश्चन नंबर 36, मानचित्र पर वर्षा का वितरण दिखा दिखाने के लिए किस रेखा का प्रयोग किया जाता है? मानचित्र पर वर्षा का वितरण दिखाने के लिए किस रेखा का प्रयोग किया जाता है? तो इसका उत्तर है आइसोहाइट रेखा का प्रयोग किया जाता है। Question number 37, very very important question है, मानचित्र में वे रेखाएं जहां दाब सम हो क्या कहलाती है? मानचित्र में वे रेखाएं जहां दाब सम हो क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर है समदाब रेखाएं कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 38, मेघ गर्जन वायुमंडल की किस परत में होता है? मेघ गर्जन वायुमंडल की किस परत में होता है? तो इसका उत्तर क्षोभ मंडल में होता है मेघ गर्जन। क्वेश्चन नंबर 39, मेट्रोलॉजिया मेट्रोलॉजिया नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? तो इसका उत्तर है अरस्तु ने की थी। क्वेश्चन नंबर 40, लेपीज किस क्षेत्र से संबंधित स्थलाकृति है? तो इसका उत्तर है कार्स्ट क्षेत्र से संबंधित स्थलाकृति है लेपीज। क्वेश्चन नंबर 41, अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो इसका उत्तर गुरु शिखर है, जो माउंट आबू पर स्थित है, अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी। क्वेश्चन नंबर 42, भारत की जल एवं स्थल दोनों सीमाओं से लगने वाले देश कितने हैं? तो इसको तीन है, Bangladesh, Myanmar, Pakistan. Question number 43, Burzila एवं जोजिला दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो इसका उत्तर कश्मीर में स्थित है बुर्जिला एवं जोजिला दर्रा। क्वेश्चन नंबर 44, जून जुलाई में बोए जाने वाली तथा नवंबर दिसंबर में काट ली जाने वाली फसलों को क्या कहते हैं? जून जुलाई में बोई जाने वाली एवं नवंबर दिसंबर में काट ली जाने वाली फसलों को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर खरीफ की फसल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 45, भारत में सबसे कम वन किस राज्य में पाए जाते हैं? भारत में सबसे कम वन किस राज्य में पाए जाते हैं? तो इसका उत्तर है हरियाणा राज्य में पाए जाते हैं भारत में सबसे कम वन। क्वेश्चन नंबर 46, दक्षिणी अंडमान और छोटा अंडमान किसके द्वारा अलग होता है? दक्षिणी अंडमान और छोटा अंडमान किसके द्वारा अलग होता है? तो इसका उत्तर डंकन पैसेज के द्वारा अलग होता है। क्वेश्चन नंबर 47, भारत के पड़ोसी देश की सीमा से जुड़े हुए भारतीय राज्यों की कुल संख्या कितनी है? भारत के पड़ोसी देश की सीमा से जुड़े हुए भारतीय राज्यों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर सत्रह है। क्वेश्चन नंबर 48, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो इसका उत्तर है के टू, गॉडविन ऑस्टिन, जिसकी ऊंचाई 8611 मीटर है, भारत की सबसे ऊंची चोटी। क्वेश्चन नंबर 49, लक्षद्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? लक्षद्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो इसका उत्तर है आंड्रोट, आंड्रोट है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, काली मिट्टी की प्रवृत्ति कैसी होती है? अम्लीय होती है काली मिट्टी की प्रवृत्ति। क्वेश्चन नंबर 51, पालघाट दर्रा, पालघाट दर्रा किन किन स्थानों को जोड़ता है? तो इसका उत्तर तमिलनाडु से केरल को जोड़ता है पालघाट दर्रा। क्वेश्चन नंबर 52, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो इसका उत्तर है परगना, पश्चिम बंगाल। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा जिला है। क्वेश्चन नंबर 53, हिंदी के बाद भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो इसका उत्तर बांग्ला है। हिंदी के बाद भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा। क्वेश्चन नंबर 54, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों में से होकर गुजरती है? कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों में से होकर गुजरती है? तो इसका उत्तर 8, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर गुजरती है कर्क रेखा। क्वेश्चन नंबर 55, भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो इसका उत्तर है शिव समुद्रम, जिसकी स्थापना 1902 में की गई थी। क्वेश्चन नंबर 56, सिपकिला और बारालाचा दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो इसका उत्तर है हिम हिमाचल प्रदेश में स्थित है सिपकिला और बारालाचा दर्रा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Question number 57, very very important question है ये। जम्मू एवं हिमाचल प्रदेश को कौन सा दर्रा जोड़ता है? जम्मू एवं हिमाचल प्रदेश को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो इसका उत्तर बारालाचा दर्रा जोड़ता है जम्मू एवं हिमाचल प्रदेश को। क्वेश्चन नंबर 58, सबसे अधिक सीधी बहने वाली नदी कौन सी है? सबसे अधिक सीधी बहने वाली नदी कौन सी है? तो इसका उत्तर नर्मदा नदी है, सबसे अधिक सीधी बहने वाली नदी। क्वेश्चन नंबर 59, भारत में प्रवेश करने पर ब्रह्मपुत्र को अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? भारत में प्रवेश करने पर ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर दिहांग के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 60, और इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या कहा जाता है? माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर है सागर माथा कहा जाता है माउंट एवरेस्ट को नेपाल में। तो दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारे Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, हेल्पफुल लगते हैं, नॉलेजेबल लगते हैं तो अदर सोशल मीडिया साइट पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।